गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा Employment and Unemployment वाला चैप्टर ये हमारा एस ए टू का सिलेबस में है इंडियन इकोनॉमी का। ये आज हम क्या करेंगे, इसको स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमें बेटा पता होना चाहिए कि Employment होता क्या है, मीन्स रोजगार क्या है। रोजगार, क्योंकि रोजगार के बिना किसी भी व्यक्ति का काम नहीं चल सकता, चाहे वो किसी भी तरह अर्न कर रहा हो, कोई भी काम कर रहा हो या कोई मजदूरी कर रहा हो, वो हमारा सब किसमें आएगा, रोजगार में आएगा। या फिर कोई एक व्यक्ति है जो कंपनी में काम कर रहा है या कहीं ना कहीं और जगह से पैसा अर्न कर रहा है, वो हमारा आएगा रोजगार में। उसके बाद प्रस्तावना में बेटा ये हमें इंट्रोडक्शन दिया होता है कि मान लो कोई व्यक्ति है, काम कर रहा है, वो क्यों काम कर रहा है, यानी कि वो अपने जो घर वाले हैं उनका काम, उनका ये जो प्रस्तावना आप लोगों को दी हुई है, इसमें हमें दिया हुआ है कि जो हमें लोग काम करते हैं अपने घर वालों की आजीविका की पूर्ति के लिए, और जो हमने पैसा अर्जित किया है वो क्या किस लिए अर्जित किया है कि जो पैसा अर्जित हुआ है उसको सही ढंग से लगाने के लिए, ताकि उस ऐसा ना हो कि ऐसे ही वेस्ट करता रहे। विवेकपूर्ण का मतलब होता है दिमाग का यूज़ करके, पैसे का सही ढंग से यूज़ करके। ये आप लोगों को दिया हुआ है। उसके बाद हमारा आता है कार्य के बारे में महत्वपूर्ण बिंदु, यानी एक व्यक्ति जो अपनी आजीविका हेतु जो रोजगार गतिविधि कर रहा है, यानी कि वो उसका क्या है, साधन है, यानी कि वो कुछ काम कर रहा है, उससे क्या कर रहा है, वो पैसे अर्न कर रहा है। उसके बाद आता है बेटा हमारी जो प्रत्येक कार्यशील शक्ति विभिन्न आर्थिक गतिविधियों में संलग्न होकर राष्ट्रीय आय में योगदान देता है, यानी कि जो हम काम कर रहे हैं किसी ना किसी तरह से उससे हमारी क्या हो रही है, राष्ट्रीय आय बढ़ रही है, यानी कि जीडीपी। जीडीपी का मतलब होता है सकल घरेलू आय। आधारभूत अवधारणाएं, आधारभूत अवधारणाएं वो अवधारणाएं होती है जो इससे हमारी जो मेन बेसिक चीज़ें हैं, जैसे श्रमिक हो गया, श्रम बल हो गया, कार्य बल हो गया। श्रमिक का मतलब होता है कि वह व्यक्ति जो अपनी आजीविका यानी कि जो अपने जीवन को चलाने के लिए जो आर्थिक गतिविधियां करता है उसको क्या कहेंगे, श्रमिक। श्रमिक में जैसे इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं, कोई कृषक हो गया, यानी कि जो एक कृषि का कार्य कर रहा है वो हमारा किस में आएगा, कृषक, यानी कि वो मजदूरी कर रहा है। कोई मैनेजर हो गया या कोई श्रमिक हो गया, श्रमिक यानी कि कोई मजदूर हो गया, या फिर कोई डॉक्टर है, प्रोफेसर है, ये सारे किस में आएंगे, श्रमिकों में। श्रमिक का मतलब हो, होता है बेटा जो श्रम कर रहा है, यानी कि जो मेहनत कर रहा है। उसके बाद आता है आप लोगों का सकल घरेलू उत्पाद और सकल राष्ट्रीय उत्पाद। सकल घरेलू उत्पाद का मतलब होता है कि एक देश की सीमा के अंदर रहकर जो उत्पादन किया जाता है उसको हम कहेंगे सकल घरेलू उत्पाद। यानी कि एक देश की सीमा के अंदर रहकर जो उत्पादन किया जाता है। उसके बाद आता है हमारा सकल घरेलू राष्ट्रीय उत्पाद। राष्ट्रीय का मतलब होता है कि जो हमने उसमें क्या करें, विदेशों से शुद्ध कारक आय को अगर हम ऐड कर देते हैं तो वो हमारा आ जाएगा सकल राष्ट्रीय, सकल घरेलू राष्ट्रीय उत्पाद। उसके बाद आता है श्रमिकों को किन्हें, श्रमिकों में किन्हें सम्मिलित किया जाता है, यानी कि श्रमिकों में कौन-कौन आएगा, जो कि हम, हमें, हमने आप लोगों को पहले ही एग्जाम्पल बता चुके हैं कि इसमें कृषक आएगा। ये वाले एग्जाम्पल देखो, ये आप लोगों को दिख रहे हैं बेटा, ये कृषक, मैनेजर, श्रमिक, डॉक्टर, नाई, प्रोफेसर, ये सब किस में आते हैं, श्रमिकों में। उसके बाद आता है हमारा श्रमिकों की संख्या, यानी कि उसकी संख्या कितनी होनी चाहिए। जैसे वहाँ पर काम होगा, काम के अकॉर्डिंग ही क्या होगा, उनको काम दिया जाएगा। श्रमिक कितने, अगर मान लो कम काम है तो कम श्रमिकों को लगाएँगे, अगर ज़्यादा काम है तो ज़्यादा श्रमिकों को लगाएँगे। बेटा ये आप लोगों का मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर है और इसमें ये जो हमें रोजगार दिए हैं इसके दो प्रकार दिए हैं, स्वयं रोजगार और मजदूरी रोजगार। स्वयं रोजगार का मतलब होता है कि जो हम अपना खुद का काम कर रहे हैं, किसी के अंडर में ना रह के, किसी ने अपना कोई भी व्यवसाय खोला हुआ है। मजदूरी रोजगार, मजदूरी रोजगार का मतलब होता है कि एक व्यवस्था जिसमें श्रमिक अपने श्रम को बेचता है और बदले में उसको मजदूरी दी जाती है, यानी कि किसी के अंडर रहकर उसके कार्य करते हैं और वो बदले में हमें सैलरी प्रोवाइड करते हैं। मजदूर दो तरह के होते हैं, एक तो नियमित श्रमिक और दूसरा आकस्मिक। नियमित वो होते हैं जो रेगुलर लगाए जाते हैं, उनको नियमित रूप से भुगतान किया जाता है। आकस्मिक मजदूर कभी-कभी काम पर लगाया जाता है और उनके जितने दिन वो काम करते हैं, जैसा वो काम करते हैं, उनके बदले में उनको उनकी मजदूरी दी जाती है। आई होप बेटा आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा। उसके बाद आता है मजदूरी रोजगार। मजदूरी रोजगार में होता है कि जिसमें श्रमिक अपने श्रम को बेचता है और बदले में मजदूरी अर्जित करता है, तो उसको क्या कहेंगे, मजदूरी रोजगार। नियमित, नियमित श्रमिक बेटा उनमें उनको क्या होता है, प्रोविडेंट फंड मिलता, पेंशन वगैरह मिलती है। इनका कार्यबल केवल 18% होता है। जैसे मान लो कोई भी प्रोफेसर हो गया, कोई भी शिक्षक है, या फिर किसी कंपनी में कार्यरत कोई सिविल इंजीनियर है। बेटा ये एग्जाम्पल आप लोगों को पढ़ने ज़रूरी है क्योंकि ये पेपर में आते हैं और इसमें से टू या फिर थ्री मार्क्स में इसके एग्जाम्पल एग्जाम्पल पूछ लिए जाते हैं। मोस्टली तो टू मार्क्स में ही पूछ लिए जाते हैं। और दूसरा आप लोगों को इसमें से एक और पूछा जाता है, कि आकस्मिक जो मजदूर होते हैं उनको क्या क्या स्थायी मतलब स्थायी और इसमें क्या क्या डिफरेंस है दोनों में। जो स्थायी मजदूर हैं और जो हमारे मजदूरी रोज आकस्मिक मजदूर हैं, उन, उनमें क्या डिफरेंस है, ये डिफरेंस आप लोगों को खुद से करना है। उसके बाद टॉपिक हमारा आता है बेरोजगार क्या है। बेरोजगार का मतलब ये होता है कि लोगों के पास काम न होना। ये एक ऐसा कोई ये नहीं है कि बिल्कुल ही काम नहीं, कुछ इसमें अलग अलग तरह की बेरोजगारी पाई जाती है। कुछ तो ऐसे होते हैं कि जो काम करना चाहते हैं लेकिन उनको काम नहीं मिलता, और कुछ ऐसे होते हैं जो काम करने, काम तो होता लेकिन उनकी करने की इच्छा नहीं होती। तो इसमें दो तरह के मज़दूरों को शामिल किया जाता है। भारत बेरोजगारी भारत में भी अस्थायी है, यानी कि ये बेरोजगारी प्रॉपर ये नहीं है कि बेरोजगारी बिल्कुल ही रहेगी, इसको ख़त्म किया जा सकता अगर लोगों में काम करने की इच्छा हो तो। भारत में जैसे कि इसमें बताया गया, भारत में तीन प्रकार की बेरोजगारी पाई जाती है, अदृश्य बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी, खुली बेरोजगारी। अदृश्य बेरोजगारी वो बेरोजगारी होती है बेरोजगारी की जिसमें काम मजदूरों की कम संख्या की आवश्यकता होती है लेकिन उसमें ज़्यादा मजदूर लगे होते हैं। जैसे मान लो पाँच मजदूरों की आवश्यकता है लेकिन उसमें सात मजदूर लगे हुए हैं, तो जो दो एक्स्ट्रा के मजदूर है वो एक तरह से क्या होते हैं उनमें अदृश्य बेरोजगारी। अदृश्य का मतलब होता है बेरोजगारी होती है लेकिन वो हमें दिखाई नहीं देती। उसके बाद होता है मौसमी बेरोजगारी। मौसमी बेरोजगारी का मतलब होता है मौसम के अकॉर्डिंग, यानी कि जैसे मान लो किसान है, किसानों को किसानों को जब बारिश होती है तो उसी टाइम पे उन्हें रोज़गार मिलता है, बाकी टाइम वो क्या रहते हैं, फ्री रहते हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि उस टाइम पर ही उन लोगों को क्या मिला है, रोज़गार मिला हुआ है। उसके बाद होता है खुली बेरोजगारी। खुली बेरोजगारी वह स्थिति है जिसमें प्रचलित मजदूरी दर पर कार्य करने के इच्छुक होते हैं परंतु उन्हें कार्य नहीं मिल पाता। खुली, इसका मतलब ये हो गया बेटा कि वो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो काम करने की इच्छा रखते हैं लेकिन उनको क्या होता है, काम नहीं मिलता, तो वो किसमें शामिल हो जाएगा, खुली बेरोजगारी में। उसके बाद हमारा आता है अदृश्य बेरोजगारी। ये आपको समझ ही आ गया। इसमें मोस्टली एग्जाम्पल लेते हैं किसी भी फील्ड का या फिर किसी खेत का, जिस खेत में हम काम कर रहे हैं। जैसे एक फैमिली है श्रमिक की, जो फैमिली पूरी फैमिली उस खेत में लगी रहती है, जबकि उस उस फैमिली में से मान लो तीन या दो मेंबर की आवश्यकता है खेत में, लेकिन वो क्या करेंगे उस फील्ड में पाँच के पाँच अगर मेंबर है तो वो सभी उसमें लगे रहेंगे।
उसके बाद आता है हमारा मौसमी बेरोजगारी। मौसमी एक तरह से बेटा आप लोगों को मैंने पहले हल्का सा पॉइंट समझा दिया, लेकिन इसमें इन्होंने क्या बताया, डीपली थोड़ा करके बताया कि मौसमी बेरोजगारी में कृषि से संबंधित है, यानी कि ये मोस्टली वहाँ पर पाई जाती है जहाँ पर कृषि होती है, क्योंकि वहाँ पर क्या होगा, सभी माह में कोई कृषि संभव नहीं है। तो जब कृषि हो, जब बारिश होगी, वर्षा पर निर्भर करते हैं काफ़ी जगह पर, तो वहाँ पर अगर वर्षा होगी तो कृषि हो जाएगी, उस टाइम पर लोगों को रोज़गार मिलेगा, लेकिन नहीं होगी तो वहाँ पर लोग क्या रहेंगे, बेरोजगार रहेंगे। उसके बाद आता है बेटा खुली बेरोजगारी। खुली बेरोजगारी है कि प्रचलित मजदूरी पर कार्य करने योग्य और इच्छुक होते हैं, लेकिन उनको क्या होता है, काम नहीं मिल पाता। यानी कि लोगों की इच्छा तो है काम करने की, लेकिन क्या हो रहा है, उनको काम नहीं मिल पा रहा। इस तरह की बेरोजगारी को हम क्या कहेंगे, खुली बेरोजगारी। खुली बेरोजगारी। और दूसरा होता है हमारा प्रच्छन्न बेरोजगारी। प्रच्छन्न बेरोजगार की स्थिति में क्या होता है, श्रमिक कार्य करते दिखाई देते हैं, लेकिन वो अपना खाली समय बताते हैं। उसके बाद जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जो हमारा सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आता है, वो हमारा है बेरोजगारी के कारण। यानी कि बेरोजगारी के क्या क्या कारण हैं, हमारे देश में बेरोजगारी क्यों है, उसके कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं। और ये हमारा सिक्स मार्क्स में आता है कि हमें ये सिक्स मार्क्स में करना है। फर्स्ट जो दिया हुआ, आर्थिक विकास की धीमी दर, यानी कि जो हमारी आर्थिक समृद्धि वो हमेशा क्या नियोजन को, जैसे टाइम हमारे जैसे कोरोना काल चल रहा है, इस टाइम में हमारी जो आर्थिक स्थिति है वो क्या है, कम है, यानी कि मंदी है। जितना हम लक्ष्य डिसाइड कर रखा है, जो गोल मेन गोल डिसाइड कर रखा है, उससे क्या है, कम है। तो इसमें क्या करना चाहिए, श्रमिकों को रोजगार के अवसर श्रम बल के अतिरेक के साथ साथ समन्वय नहीं रखे रख पाए। इसका मतलब ये होगा कि कुछ लोगों को रोजगार पर रखा गया, लेकिन वो कोऑर्डिनेट ना होने की वजह से क्या हो रहा है, सही से काम नहीं कर पाते। नेक्स्ट है हमारा जनसंख्या विस्फोट। जैसे जैसे हमारे देश की जनसंख्या बढ़ती जा रही है, हमारे देश में जो संसाधन है वो लिमिटेड है, यानी कि सीमित है, लेकिन जो आवश्यकता है वो असीमित है। उसी तरह से क्या हो रहा है कि जो जनसंख्या बढ़ने के कारण उन लोगों को अधिक से अधिक संसाधन की आवश्यकता होगी। अगर संसाधन लिमिटेड है तो लो, लोग क्या रहेंगे, बेरोजगार रहेंगे, क्योंकि सभी लोगों को काम नहीं मिल पाएगा। अविकसित कृषि, कृषि में क्या हो रहा है बेटा कि प्रॉपर पुराने तरीके से कृषि की जा रही है, उसमें जो न्यू टेक्निक है उनका यूज़ नहीं किया जा रहा है। अगर उनको सही ढंग से अगर हम यूज़ करके करते हैं तो उत्पादन अच्छा होगा और अधिक उत्पादन भी होगा। उसके बाद आता है हमारा दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति। दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति यानी कि जो शिक्षा प्रोवाइड की जाती है उनको व्यावसायिक क्षेत्र प्रोवाइड नहीं किए जाते, उनको जस्ट नॉर्मल एजुकेशन ही प्रोवाइड की जाती है। उसके बाद आता है उद्योग का धीमा विकास। हम जो हमारे देश में पूंजी का अभाव होने के कारण क्या हो रहा है, उत्पादन कम हो रहा है। अगर मान लो पूंजी ज़्यादा लगाएंगे, पूंजी ज़्यादा लगेगी तो उत्पादन भी ज़्यादा होगा, और पूंजी ज़्यादा लगेगी तो रोजगार, रोजगार भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। लेकिन जब पूंजी कम लगाएंगे उत्पादन भी कम होगा और रोजगार भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। उसके बाद आता है कुटीर और लघु उद्योग। कुटीर और लघु उद्योगों का पतन धीरे धीरे क्या हो रहा है, जैसे जैसे न्यू टेक्नोलॉजी आई हुई है, ये जो कुटीर उद्योग है यानी कि जो गाँव में या पिछड़े इलाकों में परंपरागत तरीके से छोटे छोटे जो उद्योग यानी कि एक घर में दो तीन बंदे मिल के काम करें, वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, उनका पतन होता जा रहा है, यानी कि वो ख़त्म होते जा रहे हैं। तो इसलिए गाँव में मैक्सिमम अभी क्या पाई जाती है, बेरोजगारी पाई जाती है, बस वो कृषि पर ही डिपेंड होके रह गए हैं। उसके बाद आता है दोषपूर्ण नियोजन। दोषपूर्ण नियोजन का मतलब है कि जो हम, हमारी गवर्नमेंट जो पॉलिसीज़ बनाती है वो तो अच्छे तरीके से बनाती है, लेकिन उनको लागू करने में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं जिससे वो सही से नहीं चल पाती। सही प्रो, सही ढंग से लागू ना होने के कारण क्या होता है, उनमें बहुत सारे दोष शामिल हो जाते हैं और जिस जिस वजह से इनको सही ढंग से लागू नहीं किया जाता। अपर्याप्त रोजगार नियोजन, हमारे देश में हर तरह के रोजगार नहीं हैं कि सभी लोगों को रोजगार मिल जाए, क्योंकि हमारे देश की जो पॉपुलेशन है वो क्या हो रही है, बढ़ती जा रही है। निम्न पूंजी निर्माण, पूंजी निर्माण बहुत कम हो रहा है, जिसके कारण पूंजी निर्माण कम हो रहा है, यानी कि पूंजी कम लगाई जा रही है, पूंजी कम लगाई जा रही है, इसका मतलब ये हो गया कि लोगों को रोजगार कम मिल रहे हैं। बेटा यही नो रीज़न है कि बेरोजगारी के कारण। तो आप लोग क्या करोगे, ये सारे आप पॉइंट्स आपको लर्न करने, जैसे जैसे पॉइंट्स लर्न करोगे ना, चीज़ों को समझोगे तो आप लोगों को ना इजी लगेगा, जितना इजी लगेगा उतना इजी कर पाओगे। और ये आप लोगों का सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। आगे जो टॉपिक।